हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स जैसे कि आप जानते हो B.ed vs BTC मामला आज जो है supreme court में सुनवाई होनी है। तो ये मामला, इस मामले में जो है अभी तक के क्या अपडेट है, क्या Live Update है, वो सारी चीज़ें जो है आज इस वीडियो में बताऊंगी। और ये भी मैं बता दूं कि हम लोग जो है टाइम टाइम पर आपको लाइव अपडेशन देते रहेंगे कि इस केस में जो है क्या होने वाला है या क्या हो रहा है, ये सारी चीज़ें जो है आपको हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेंगी। अभी मैं ये भी आपको बताऊँगी कि ये इस केस में क्या सुनवाई होनी है या नहीं होनी है, क्या इसका आशंका है, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलेगी। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें, कौन-कौन एडवोकेट हैं और क्या-क्या चीज़ें हुई है। देवेश शर्मा जी ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने क्लियरली लिखा है, जो आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हो, कि सर्विस कंप्लीट है। आज सर्विस को लेकर के कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो लास्ट में जो प्रीवियस हमारा सुनवाई हो रही थी उसमें हुआ भी था, तो इस बार सर्विस को लेकर प्रॉब्लम नहीं हो रही है, सर्विस पूरी तरीके से कंप्लीट है। अब हम बात कर लेते हैं एडवोकेट की। तो जिस तरह से आपको बताया गया था कि सीनियर एडवोकेट का रहना बहुत ज़रूरी है, तो इस बार हम लोग जो है सीनियर एडवोकेट के साथ ही उतर रहे हैं, जो आप लोगों के सहयोग से पूरा हो पाया है। पटवालिया जी जो है सीनियर एडवोकेट, जो पूर्व जस्टिस चंडीगढ़ हाई कोर्ट के थे, उनके साथ हम लोग यहाँ पे उतरेंगे। इसके साथ साथ और कौन-कौन से जो है एडवोकेट रहने वाले हैं, तो ASG senior advocate ASG Aishwarya Bhati ji और एनसीटी की तरफ से जो है मनीषा मैम जो है वो रहेंगी। इस तरह से ये सारे जो है एडवोकेट रहने वाले हैं। और भी एडवोकेट का मैं आपको बता देती हूँ, नरेश कौशिक जी जो 10 साल से यूपीएससी एडवोकेट है, वो भी वर्तमान में जो है एनसीटी के एडवोकेट है, तो वो भी वहाँ पे रहने वाले हैं। सर्विस मैटर में जो है बहुत माहिर में सर्विस मैटर के एक्सपर्ट बताए जाते हैं अमित पवन जी, और वो भी वहाँ पे जो है पैरवी करेंगे। तो इस तरह से इस, इस बार जो अभी हम लोग उतर रहे हैं, अच्छे खासे आप बोल सकते हो प्लान के साथ उतर रहे हैं और कोई कमी अभी तक तो दिख नहीं रही है। अभी मैं आपको एक और चीज़ लाइव अपडेशन के बारे में बता दूं कि हमारा जो आ, केस है वो कोर्ट नंबर 12 में और आइटम नंबर 52 है, चल रहा है, चलने वाला है। तो यहाँ पे आए, आपको मैं बताऊं कोर्ट नंबर 12 में अभी जो आइटम नंबर चल चुका है, सिर्फ 13 नंबर वाले केस में थोड़ा सा टाइम लगा था, अदरवाइज किसी भी केस में ज़्यादा टाइम नहीं लिया जा रहा है। जिस तरह से हम लोग Live Update डिस्प्ले पे देख रहे हैं, तो वो आप लोग भी चाहो तो जा कर के देख सकते हो। तो अभी 18 चल रहा है, इसी तरह से ऐसा लग रहा है कि लंच के पहले ही जो है चांसेस ऐसे दिख रहे हैं कि लंच के पहले ही जो है हमारा नंबर आ जाए, अगर लंच के पहले नहीं तो लंच के बाद। इससे रिलेटेड जो है हर तरह के Live Update आपको हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे। फिर मिलूंगी, टिल then.